Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे CLONING VECTOR के बारे में। CLONING VECTOR क्या होता है, ये टॉपिक एग्जाम में आपका शॉर्ट नोट में पूछा जाता है। इसमें जो plasmid होते हैं, plasmid हो गया, बैक्टीरियोफेज हो गया, वो भी आपका शॉर्ट नोट में पूछा जाता है। बाई चांस ये क्वेश्चन आपका लॉन्ग में पूछा जाता है। तो क्या होता है CLONING VECTOR? A cloning vector is a small piece of DNA into which a foreign DNA can be inserted for cloning purpose. क्या होता है, ये जो एक तरह का CLONING VECTOR जो होता है ना, वो DNA का एक छोटा सा टुकड़ा होता है जिसमें cloning का काम करने के लिए एक फॉरेन DNA को डाल मतलब डाला जाता है। It has the ability to self-replicate and integrate into the host cell. This vector have helped in the analyzing the molecular structure of DNA. क्या होता है कि ये क्या करता है ना कि इसका एक CLONING VECTOR का एबिलिटी होता है, क्षमता होता है सेल्फ रेप्लिकेट करने का, मतलब अपने ही तरह का एक कॉपी करने का, और ये इंटीग्रेट करता है, ये जोड़ता है host cell से। This vector have help in analyzing the molecular structure of DNA. ये क्या, ये vector जो होता है ये मदद करता है मॉलिक्यूलर DNA के molecular structure को एनालाइज करने में, पता करने में कि किस तरीके का उसका molecular structure है, है ना। Vector can be a plasmid from the bacterium, a cell from the higher organism और DNA from a virus. क्या होता है कि vector जो होता है ना वो bacteria से एक plasmid हो सकता है, जो हायर ऑर्गेनिज्म से एक सेल या फिर वायरस से DNA हो सकता है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ CLONING VECTOR, क्या क्या कैरेक्टर है CLONING Vectors का? तो it must be small in size, बहुत ही छोटे साइज में होगा। ऑब्वियसली अगर DNA का DNA का अगर टुकड़ा होगा तो छोटा ही होगा साइज, है ना। It must be self replicated inside the host cell. ये क्या करता है, host cell के इनसाइड में ये खुद के तरह का एक कॉपी बना सकता है। It must possess a restriction site for restriction endonuclease enzyme. क्या होता है, ये restriction site से, ये मतलब जो restriction site से ये करता है ना, इसके पास restriction site के लिए restriction enzyme, restriction enzyme, restriction sorry restriction endonuclease enzyme होता है। Types of cloning vector. Cloning vector कितने तरह का होता है? There are following different types of cloning vector. Cloning vector बहुत तरह के होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंस के ही मैं बता, मतलब कुछ इंपॉर्टेंस के बारे में बताऊंगी। तो पहला आपका plasmid, ये आपका शॉर्ट नोट में भी पूछा जाता है। This were the first vector used in gene cloning. ये पहला vector है जो gene cloning के लिए यूज किया गया था। These are found in bacteria, eukaryotes and archaea. ये किसमें पाया जाता है? तो eukaryotes में पाया जाता है, bacteria में पाया जाता है और archaea में पाया जाता है। These are natural extrachromosomal self replicating DNA molecule. ये क्या होता है, एक तरह का आर्टिफ-, एक तो क्या होता है, natural होता है, मतलब खुद ही ये होता है। extrachromosomal self replicating होता है, मतलब एक होता है ना, इसमें एक्स्ट्रा क्रोमोसोम होता है, वो सेल्फ रेप्लिकेटिंग करता है DNA molecules का। They have a high copy number and possess antibiotic resistance. इसका क्या होता है, बहुत ही high number, high copy numbers होता है, किसमें, तो antibiotic resistance जीन्स भी ये पोजेस करता है।
एग्जाम्पल के लिए क्या होता है, तो इसका simple example P B R, P B R three two two, P U C eighteen, F plasmid are some example of plasmid vector. इसका कॉमन एग्जाम्पल आपका ये तीन होगा, P B R three two two. कभी की, कभी कभी होता है ना कि एग्जाम में आपका शॉर्ट नोट में P B R three two two आपको शॉर्ट नोट में लिखने को आता है, तो अगर, अगर आए तो लिख दीजिएगा ये plasmid के बारे में, वो आपका शॉर्ट नोट में बन जाएगा। शॉर्ट नोट के लिए आप चार पॉइंट लिखिए, फिगर ड्रॉ कीजिए, उसमें आपको मार्क्स मिल जाएगा। ये फिगर आप बना दीजिएगा plasmid P B R three two two. Second है आपका बैक्टीरियोफेज। क्या होता है, these are more efficient than plasmid for cloning large DNA insert. क्या होता है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा तरह से काम करने वाला, मतलब होता है ना कि ये cloning vector होता है plasmid के मुकाबले। अगर आप plasmid से कंपेयर करो ना तो बैक्टीरियोफेज बहुत ही अच्छा होता है। किसके लिए, तो लार्ज DNA मतलब cloning के लिए लार्ज DNA जो यूज होता है ना उसको इंसर्ट करने के लिए। Phage alpha and M thirteen phage are commonly use in bacteriophages in gene cloning. Phage alpha जो होता है और फेज एम मतलब एम थर्टीन जो होता है वो कॉमनली मतलब होता है सामान्य तरीके से अगर कोई यूज होता है बैक्टीरियोफेज में तो वो फेज अल्फा होता है और एम थर्टीन फेज वो gene cloning के लिए यूज किया जाता है। Fifty three K B D N A can be packaged in the bacteriophage. क्या होता है, तिरपन के बी का DNA जो होता है वो पैकेज होता है बैक्टीरियोफेज में। The screening of phage phages is much more easier than the screen of recombinant bacterial clones. क्या होता है, screening जो फेज का जो screening जो होता है ना वो बहुत ही ईजी होता है, किससे, तो recombinant बैक्टीरियल क्लोनिस से। थर्ड है आपका plasmid. Plasmid क्या होता है, तो plasmid सॉरी फेजमिड है ना, ये फेजमिड आपका शॉर्ट नोट में नहीं पूछा जाता है, बैक्टीरियोफेज पूछा जाता है और plasmid पूछा जाता है। These are artificial vector. ये क्या होता है, ये मानव द्वारा बनाया गया vectors है। They are use in combination with M thirteen phage. ये किस में यूज किया जाता है, तो एम थर्टीन में रिकॉम्बिनेशन में इसको फेजमिड का यूज किया जाता है। They possess multiple cloning sites and inducible lac gene promoter. इसमें क्या होता है, बहुत सारे मल्टीपल cloning sites होते हैं और इंड्यूसिबल लैक जीन प्रोमोटर्स होते हैं। They are identify by blue white screening. इसको किस तरीके से पहचाना जा सकता है, तो इसका ब्लू वाइट screening होगा। फोर्थ है आपका bacterial artificial chromosome. This are similar to E coli plasmid vector. ये क्या होता है, किसके समान होता है, तो ई कोलाई में जो plasmid vector होता है ना उसी की तरह ये होता है bacterial artificial chromosomes. It is obtained from naturally occurring F plasmid. ये किसमें पाया जाता है, तो एफ plasmid में ये पाया जाता है, नेचुरली पाया जाता है, इसको मैन मेड द्वारा आर्ट बनाया नहीं जाता है। This are use to study genetic disorder. इसको ये किसमें हेल्प करता है, तो जेनेटिक डिसऑर्डर को पढ़ने में, ये जानने में ये हेल्प करता है। कौन, तो bacterial artificial chromosomes. They are accommodate large DNA sequence without any risk. ये क्या करता है, बहुत सारे लार्ज DNA को ये जगह देता है, सीक्वेंस को जगह देता है बिना किसी रिस्क के। उसके बाद आपको ये बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम ये आप फिगर ड्रॉ कर सकते हैं। कलर पेन से बनाइएगा, कलर पेन से बनाने से मार्क्स बहुत अच्छा मिलता है।
Other cloning vector include, other cloning vector भी होता है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बस चार है, इस चार के बारे में लिखने से ही हो जाएगा। फर्स्ट है यस ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोजोम, उसके बाद है कॉस्मिक, फिर रेट्रोवायरल vector, फिर ह्यूमन आर्टिफिशियल क्रोमोजोम्स, है ना। Step involve in gene cloning. Gene cloning में कौन कौन से स्टेप शामिल होते हैं? तो first isolation of donor DNA fragment और जीन। क्या होता है? सबसे पहले तो किसी ऑब्जेक्ट को अलग करने का काम को आइसोलेशन कहा जाता है। तो किसका आइसोलेशन किया जाता है? तो डोनर DNA फ्रेगमेंट का, या फिर आप जीन भी बोल सकते हैं। Selection of suitable vector, suitable vector को सिलेक्ट किया जाता है। Incorporation of DNA fragment into the vector, क्या किया जाता है? Vector में डोनर DNA फ्रेगमेंट को शामिल मतलब किया जाता है। Transformation transformation of recombinant vector into a suitable host cell, क्या किया जाता है? रिकमेंडेड vector को एक सुटेबल host cell में ट्रांसफर किया जाता है, उसमें मतलब होता है भेजा जाता है। Isolation of recombinant host cell, उसके बाद क्या जाता है? आइसोलेट किया जाता है, अलग कर दिया जाता है रिकमेंडेड host cell को। इस टॉपिक का कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन का मतलब निष्कर्ष क्या निकलता है इसको पढ़ने के बाद? तो cloning vector are utilize to insert foreign DNA into another cell. Cloning vector जो होता है यूटिलाइज किया जाता है, मतलब डाला जाता है फॉरेन DNA को एक अनदर दूसरे सेल्स में, और क्रिएट मल्टीपल कॉलेज, और क्या करते हैं बहुत सारे कॉपी बनाता है उसी की तरह। एक DNA जो होता है ना, DNA का टुकड़ा लेके किसी फॉरेन DNA से लेके एक ये इंसर्ट करके एक उसी की तरह एक बहुत सारा कॉपी बनाता है DNA का। The foreign the foreign DNA duplicated and express utilizing the host cell machinery. क्या कहता है? फॉरेन DNA जो होता है डुप्लीकेट करके वो एक्सप्रेस करता है host cell में, एक तरह का बहुत सारे कॉपी को वो दिखाता है। It amplifies one copy of DNA into multiple copies. क्या होता है? एक कॉपी से क्या होता है? बहुत सारे मल्टीपल कॉपीज DNA का बनाया जा सकता है cloning vector के द्वारा।